वेलकम आज के वीडियो में बात करेंगे definite integration के बारे में सबसे पहले समझेंगे definite integration करना कैसे होता है फिर उसके बाद definite integration की properties के बारे में सिंखेंगे और properties के उपर best problem भी करेंगे तो ये वीडियो लंबा होगा वीडियो के अंत तक बने रहे हैं कि definite integration की सारी properties और सारे type के problems के बारे में आपको idea हो जाए तो आईए सुरू करते हैं जो सबसे पहला हमारा idea है कि definite integration को इस theorem की मदद से समझे कि माल लीजिए यहां पर दिया हुआ है कि let f be a continuous function defined on the closed interval a b and capital f be an anti-derivative of this function a small f तो अगर हम integrate करें f of x यानि कि small f of x को a से b के बीच में तो यहां पर capital f of x क्या है anti-derivative है integral है small f of x का तो हम वहां पर उसका integral लिखेंगे और फिर value पूट करेंगे limit का a to b और फिर इसको कैसे compute करते हैं हम पहले upper limit की value डालते है यानि कि f x की जगह पे b डालते हैं और x की जगह पे फिर a डालते हैं तो basically कहने का मतलब यह है सिधा सिधा आप यह समझे इसमें confuse मत होई है यहां पे दिया हुआ है कि यहां पे f b anti-derivative of x यानि कि यह दिया हुआ है कि जो अगर आप f of x dx करते हैं तो यह आपको capital f of x मिलता है ठीक है तो problems की मदद से आप समझें यहां पे छोटे-छोटे मैंने बहुत सारे problems लिखे हैं सबको जल्दी-जल्दी करते हैं तो जो पहला problem लिखा हुआ है कि आप integrate करिए x square dx को और यहां पे limit of integration बोलते हैं इसको 2 to 3 तो इसको हम कैसे solve करेंगे तो हम x square को simply integrate करते हैं x square को अगर हम integrate करेंगे तो आएगा x q by 3 यानि कि x q by 3 क्या है x q by 3 x square का anti derivative है और उस x q by 3 में हम limit of integration पूट करते हैं 2 to 3 ठीक है तो यहां पे अगर आप upper value पूट करोगे तो आपको लिखना पड़ेगा 3 q by 3 और minus 2 q by 3 तो आप 1 by 3 बाहर भी लिख सकते थे तो 3 q कितना हो जाएगा 27 और 2 q कितना हो जाएगा 8 तो यानि कि आपका जो answer आएगा तो इसमें कुछ खास special नहीं है बस integrate करना है constant of integration नहीं लिखते हैं इसमें बस limit of integration जब भी definite integration होगा तो हम limit of integration substitute करते हैं constant of integration यहाँ पे लिखने की जड़ोत नहीं होती है जो second problem है उसको ध्यान से समझें second problem क्या है कि यहाँ पे है 4 to 9 और under root x divided by 30 minus x to the power 3 by 2 और whole to the power 2 dx तो इसको solve करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा तो इसको solve करने के लिए भी हमें वही करना पड़ेगा कि एक substitution कर लेते हैं substitution का आपको method बताया गया होगा पिछले वीडियो में तो मैं यहाँ पे माल लेता हूँ कि let u is equal to 30 minus x to the power 3 by 2 ठीक है तो अगर u यह है तो du क्या हो जाएगा du जो हो जाएगा इसको अगर आप differentiate करोगे तो 0 और यह तो minus 3 by 2 और x to the power 3 by 2 minus 1 यानि कि x to the power 1 by 2 इसको आप under root x ही बोल दो और dx ठीक है तो यह मैंने इसलिए कि under root x dx हमारा numerator में मौझूद है तो इसके बदले हम क्या लिख सकते हैं मतलब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि under root x dx is equal to minus 2 by 3 du यहाँ पे एक जो बहुत ही महत्पोर्ण concept में बताने वाला हूँ यह important idea है कि जब भी आप substitution करते हैं limit integration करने time पे तो आप limit of integration को भी change करते हैं क्योंकि जब limit of integration आप इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे तो यह तो x का limit है यह जो limit है यहाँ पे 4 to 9 यह x का limit है तो u का limit क्या होगा क्योंकि आपका integration u में change हो रहा है तो आप ऐसे करते हो कि मालो at x is equal to 4 आप क्या लेते हो at x is equal to 4 u की value क्या होगी वो होगी 30 minus 4 to the power 3 by 2 4 to the power 3 by 2 तो 30 minus 4 to the power 3 by 2 यानि कि 30 minus 2 square तो 2 square cancel हो जाएगा यह 8 आजाएगा यानि कि 22 आजाएगा और उसी तरह से अगर आप इसको integrate इसकी value निकालोगे at x is equal to 9 तो u की value क्या होगी u की value होगी 30 minus 9 to the power 3 by 2 तो 9 to the power 3 by 2 का मतलब क्या हुआ कि 3 square तो 3 square 3 square कर जाएगा 3 cube तो 27 30 minus 27 कितना होगा 3 हो जाएगा तो अब इस वाले problem को अगर मैं लिख हूँ तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा this is equal to जो 4 की जगा पे limit था वो आपका limit आ चुका है 22 ठीक है 4 की जगा पे जो limit है वो आपका limit आ चुका है 22 और जो 9,000 की जगा पे आपका limit आ चुका है 3 और under root x dx की जगा पे इसको लिखो गे 1 by यह क्या है आपका यह आपका ने माना था u तो यह आपका है u square और minus 2 by 3 minus 2 by 3 du यह आपका integral हो रहा है ठीक है मैं यहाँ पे जगा नहीं है तो उपर में थोड़ा सा जगा बना देता हूँ ताकि यह वाले problems को कम से कम हमें दुसरे page पे ना जाना पड़े यहाँ पे complete हो जाए अधर आपको confusion हो जाएगा इधर उधर देखने में तो अब यहाँ पे अगर इसको हम आगे लिखें इस ठीक है और limit of integration है 22 to 3 तो यह minus को भी अगर आप बाहर ले लो तो आपका हो जाएगा plus 2 by 3 और आपको पता होगा कि जब हम upper limit put करते हैं पहले तो u की जगा पे हम पहले क्या put करेंगे हम पहले put करेंगे 1 by 3 तो upper limit put किया तो 1 by 3 फिर minus लेते हैं और lower limit है 22 तो हम लिखेंगे 1 by 22 ठ होगा है तो 22 और 3 का जो LCM होगा वो कितना होगा 22 और 3 का LCM I think कितना होता है 66 या 66 होगा और यह 22 यहां से आएगा और 3 यहां से आएगा तो यह कितना हुआ उपर में आगया 19 और नीचे में यह 2 और 33 तो 33 इंटो यानि कि 99 तो यह आपका answer हो गया 19 by 99 ठीक है तो इस तरह से हम definite integration को करते हैं definite integration में basically कुछ नहीं कर रहा है integrate कर रहे हैं और limit of integration put कर रहे हैं तो अंतर कहां प्यारा है जब हम indefinite integration करते हैं तो वहाँ पे constant of integration add करते हैं और जब हम definite integration कर रहे हैं तो वहाँ पे क्या कर रहे हैं वहा पर हम limit of integration को substitute कर रहे हैं तो आईए एक दो problem और देख लेते हैं जैसे कि एक problem मैं देख लेता हूं 1 to 2 x dx तो यहां पर है 1 to 2 x dx तो इस वाले problem कोई कैसे करेंगी यह तो आपका देख के पता चल रहा है कि यह rational function है और यह rational function कैसा है proper rational function है आपको मैंने partial fraction वाले वीडियो में यह सारी चीजे समझाई है तो इसको पहले आपको partial fraction के form में लिखना पड़ेगा partial fraction कैसे लिखते हैं partial fraction लिखने के लिए हमें लिखना पड़ेगा this is equal to a by x plus 1 और इसको लिखना पड़ेगा plus b by x plus 2 ठीक है और फिर आपको compare करना पड़ता है यानिकी x को आप लिखोगे a times x plus 2 और plus b times x plus 1 ठीक है और फिर 100 क्या था कि हम values ले लेते हैं तो मालो हम x की value ले लेते हैं minus 2 तो in the left hand side हमारे पास minus 2 आ जाएगा right hand side में तो ये 0 हो जाएगा minus 2 plus 1 कितना होगा minus 1 होगा यानि कि minus 2 minus b के बराबर होगा तो यहां से हमें b की value पता चलेगी 2 और हमें दूसरे को 0 बनाना है कि अगर हम x को minus 1 ले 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 तो at x is equal to minus 1 यहां पे left hand side में minus 1 आएगा ये तो 0 हो जाएगा और minus 1 plus 2 यानि कि 1 तो ये a के बराबर आएगा तो a क्या हो गया ये minus 1 के बराबर हो गया तो ये जो integral है वहाँ पे हम लिखेंगे minus 1 by x plus 1 और b की जगा पे हम लिखेंगे 2 by x plus 2 आप इसको देखलो simplify करके कि कितना आएगा यहां पे आएगा minus x plus 2 और यहां से आएगा 2 x plus 2 तो basically इतना ही आएगा तो ये integral कितना होगा पहला है minus 1 by x plus 1 और दूसरा है plus 2 by x plus 2 इसको हमें करना है integrate limit of integration कहां से कहां तक है 1 से 2 तक है तो पहले से हमें मिलेगा minus log of mod x plus 1 और इसका limit of integration हमें क्या put करना पड़ेगा इसका limit of integration हमें put करना पड़ेगा 1 to 2 और दूसरे से भी हमें आएगा 2 log mod of x plus 2 और इसका भी हमें limit of integration पुट करना पड़ेगा 1 to 2 तो अगर हम limit of integration पुट करेंगे तो minus upper limit 2 है तो यह हो जाएगा log 3 और lower limit 1 है तो 1 plus 1 2 हो जाएगा तो minus log of 2 और plus 2 यहाँ पे upper limit 2 है तो यह 2 plus 2 log of 4 हो जाएगा और lower limit log of 3 हो जाएगा ठीक है आप चाहो तो इसको log को simplify करके लिख लो या आप चाहो तो ऐसे भी छोड़ सकते हो या simplify करना चाहो तो कड़ ही लो तो यह कितना हो जाएगा minus log 3 plus log 2 और यहाँ से 2 log 8 आएगा यानि कि log of 16 और यहाँ से minus 2 log 3 यानि कि minus log of 3 square यानि कि 9 तो अगर आप इसको log को simplify करोगे तो 16 into 2 उपर में आजाएगा 32 और नीचे में आजाएगा 9 क्या है 9 into 3 27 तो log of 32 by 27 यह आपका अंसर हो गया इस problem को भी मैं कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर limit substitution का concept हमें इस्तेमाल करना है और limit substitution का concept के दौरान change of limit भी यहाँ पर करना है तो change of limit का concept आपको clear हो जाएगा इसलिए मैं fourth problem भी आपको कर दे रहा हूँ तो हमारा fourth problem के अंदर है 0 to pi by 4 और यह है sin cube 2t और cos 2t dt तो देखे मैं यहाँ पर यह समझाना चाहता हूँ कि यह तो देखे आपको पता चल रहा है कि substitution क्या होगा यहाँ पर substitution होगा कि let u is equal to sin 2t होगा इसमें कोई confusion ही नहीं है तो du कितना हो जाएगा du हो जाएगा 2 cos 2t dt ठीक है और cos 2t dt तो हमारा यहाँ पर है तो इसको हम cos 2t dt की जब पर du लिखेंगे ठीक है limit change क्या से करना है कि at t is equal to 0 u क्या हो जाएगा sin 2 into 0 यहाँ कि sin 0 हो यानिकि 0 के बड़ाबर होगा और जब हमारी limit t की value pi by 4 है तो t की value pi by 4 है तो u की value कितना है u की value हो जाएगी sin 2 into pi by 4 यानिकि pi by 2 sin pi by 2 1 के बड़ाबर होता है तो यह जो integral है वो limit change होने के बाद 0 to 1 sin 3 to t के value होगी u q और cos 2 t dt के बड़ाबर जगह पे मैं लिखोंगा du by 2 1 by 2 constant है बाहर आ गया u q का integration हो जाएगा u to the power 4 by 4 limit of integration put करना है 0 to 1 तो यह क्या होगा यह होगा 1 by 8 1 minus 0 यानिकि 1 by 8 यह आपका answer आ गया ठीक है तो इस तरह से हम problems को solve कर सकते हैं तो मैं आपको suggest करूँगा कि यह problem आप as a homework ले लो और आप इसको solve करो और यह problem भी as a homework मैं इसको भी कर देता हूँ यह आपका एक homework exercise है आप इसको करो वीडियो को pause करके इसको करने के लिए फिर से आपको substitution यूच करना परेगा तो हम यहाँ पर माल लेतने हैं कि let u is equal to tan inverse x ठीक है क्योंकि हमें दिख रहा है कि अगर इसको हम differentiate करेंगे तो हमें 1 by 1 plus x square आएगा इसमें ज्यादा सुचना नहीं है तो यहाँ पर 1 plus 1 by x square dx आ गया और substitution में क्या है कि अगर x की value 0 होगी तो u की value क्या होगी tan inverse 0 यानि कि tan inverse 0 0 के बढ़ाबर होगी और at x is equal to 1 u की value क्या होगी u की value होगी tan inverse 1 यानि कि pi by 4 यह आपको trigonometry वगरे का जो results है वो याद रखना पड़ेगा तो यह हो गया 0 अपर limit हो गया pi by 4 और यह आपका क्या था tan inverse x की जगा पर आपने लिखा था u और dx by 1 plus x square du हो गया तो यह आपका हो गया u square by 2 limit of integration हो गया 0 to pi by 4 तो यह 1 by 2 u square अगर आप लिख हो गये तो यह होगा pi square by 16 और minus 0 तो यहाँ से आपको मिलेगा pi square by 32 तो यह आपका answer हो गया तो आप यह देख पा रहे हो कि substitution करने के बाद integration करना कितना आसान हो जाता है और किसी तरह का कोई challenge नहीं है basically अगर आप problems को समझ पाए तो एक ही idea है कि आप limit of integration को appropriate धंग से आपको change करना है और अगर आपने appropriate धंग से limit of integration को change कर लिया जिसी साब से substitution कर रहे हैं तो integration आपका हो जाएगा अब जो important है वो यह है usually जब limit जो problems होते हैं वो properties के उपर best होते हैं वो पूछे जाते हैं क्योंकि जो without properties हमने problem किये वो तो important है ही पर जो properties वाले problem है वो ज्यादा important है तो इसको कैसे करेंगे properties की list को मैंने आपके सामने और रखा हुआ है मैं आपको suggest करूंगा कि आप जो है इसको एक बार वीडियो को pause करके इसको note कर लो already हम वीडियो में 15 मिनट जा चुके हैं तो आप pause कर लो इसको note कर लो और उसके बाद मैं आपको explain भी कर दूँगा तो पहला property बड़ा obvious है कि जैसे f of x dx है तो मालों हमें integrate करना है x square dx और limit of integration है 2 to 3 और अगर हम इसको लिख दे x square की जग़े पे t square dt और limit of integration लिख दे 2 to 3 तो दोनों में कोई अंतर नहीं है basically क्या हम कर रहे हैं कि x की जग़े पे t लिख रहे हैं तो ये पहला property है दूसरा property भी काफी important है कि जैसे किसी चीज को किसी function को आपको integrate करना हो मालों हम 2 to 3 x square dx लिखें और किसी ने गलती से इसको लिख दिया 3 to 2 x square dx तो आपको पता है क्या होगा कुछ नहीं होगा अगर आपने limit of integration change किया तो आपको एक extra minus sign आ जाएगा तो दूसरा property आपको ये बोल रहा है कि किसी भी चीज को अगर a से b तक आपको integrate करना हो f of x dx को तो आप उसको a से c तक integrate कर लो ठीक है और फिर c से b तक integrate कर लो तो ये natural भी लग रहा है कि अगर हमें मालों एक point से दूसरे point तक जाना है तो हम एक point से यहाँ पे बीच में एक point पे चले जाए और फिर उसके बाद अगले point पे चले जाए तो कोई इसमें doubt वाली बात तो है नहीं तो definite integration की इस property को भी आप यहाँ पे समझ पाए होंगे ठीक है जो next चीज है हाँ कुछ लोग मेरे दिपांग में अभी यह आ रहा है कि definite integration होता क्या है वो भी आपको पता होगा अगर आपको पता नहीं है तो मैं आपको एक line में वही बता देता हूं कि जैसे कि अगर मैं किसी function को integrate कर रहा हूं ए से बी तक तो यह basically आपको क्या देता है इसका geometrical meaning क्या है तो geometrical meaning यह है कि मालो आपका कोई function है इस तरह सी यह f of x का graph है और आप इसको integrate कर रहो है point A से लेके point B के बीच में तो यह value जो expression जो calculate करने के बाद आपको value दे रहा है वो क्या दे रहा है वो इस reason का area दे रहा है कि area under the curve above the x-axis तो x-axis और curve के बीच में जो area bound होता है वो area is definite integration से आता है ठीक है तो यह चीज आपको I think की समझ में आ गया होगा कि कुछ लोग बोल सकते ह है कि आप integration कर रहे हो पर इस integration का purpose क्या है जैसे indefinite integration में हमने बताया था कि उसमें आपको family of curves मिलता है इसमें आपको क्या मिल रहा है इसमें आपको area मिल रहा है ठीक है जो चौथी property है यह बहुत ही महत्पूर्ण property है यह क्या बोल रहा है कि A to B और अगर किसी चीज को integrate करना ह f of x dx तो हम इसको A to B और x की जगा पे हम क्या करते हैं x की जगा पे हम substitute कर सकते हैं a plus b minus x dx ठीक है मैं यहाँ पे जब वीडियो बना रहा हूं तो पीछे कुछ loudspeaker चलने की आवाज आ रही है मुझे नहीं idea कि यह आवाज क्या छोड़ा है या नहीं मैं वीडियो को थोड़ी प्रोपर्टी क्या बोल रहा है कि 0 to a f of x dx अगर आपको निकालना हो तो यह बराबर होता है 0 to a और x की जगा पे हम a minus x dx लिख सकते हैं तो जो लोग smart हैं वो अल्रेडी समझ चुके होंगे कि यह जो fourth property है वो इसी का special case है इसमें lower limit a की जगा पे 0 है तो यहाँ पे अगर आप a plus b लिख रहे हो तो यहाँ पे a plus 0 लिखोगे तो a ही आएगा तो यह कोई अलग property नहीं है यह third property या जो p4 है वो p3 का special case है यह property बहुत ही महत्पुर्ण है यह बोल रहा है कि अगर किसी चीज को 0 से 2a के बीच में integrate करना हो f of x dx तो उसको हम ऐसे भी कर सकते हैं उसको हम लिख x dx यह बहुत ही मौत्पुर्ण property यह इसको याद रखें इनको हम प्रूफ भी कर सकते हैं पर प्रूफ में मैं नहीं जाना चाहता जो sixth property है p6 है यहाँ पे बोल रहा है कि 0 to 2a fx dx अगर आप कर रहे हो तो यह 2 times 0 to a fx dx होगा ठीक है कब तब जब f of 2a minus x fx के बराबर हो और यह बहुत ही मौत्पुर्ण property है इसका हम इस्तेमाल usually multiple twice question को solve करने में करते हैं और यह बराही मौत्पुर्ण है कि अगर किसी भी function को आप integrate कर रहे हो minus a से a के बीच में यहाँ पर इस बात का ध्यान देना है कि minus a से a limit है तो यह या तो 2 times 0 to a fx dx होगा 2 times कब हो जाएगा जब f of x एक even function होगा even function आपको पता है क्या होता है कि एक ऐसा function जिसमें f of x की जग़ा पे x की जग़ा पे अगर आप minus x रखो तो यह function change नहीं होता है और odd function एक ऐसा function होता है जहाँ पे x की जग़ा पे minus x रखो तो minus of f of x हो जाता है ठीक है तो अगर odd function होगा तो integration जो है वो 0 हो जा अब मैं problem solving की तरफ जा रहा हूँ और problem solving ही एक तरीका होता है properties को बेथर तरीके से समझने का तो हम एक एक करके problem को solve करेंगे अब यहाँ पे हमें integrate करना है minus 1 से 2 के बीच में और जो हमें integrand है वो है mod of xq minus 1 तो सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि mod की property क्या होती है mod की property यह होती है कि mod of x जो है वो या तो x होता है या तो minus x होता है x कब होता है जब x आपका greater than or equal to 0 हो और minus x कब होता है जब x less than 0 हो ठीक है तो सबसे पहले तो हमें इसकी mod को समझना पड़ेगा mod के अंदर जो quantity है वो है xq minus 1 वो है xq minus x not 1 xq minus x तो xq minus x को लिखा जा सकता है x into x square minus 1 और फिर इसको लिखा जा सकता है x into x minus 1 into x plus 1 और अगर आपको idea हो कि कैसे हम sine scheme decide करते हैं तो हम number line पे इन तीनों quantity को जो कि इसके root sense को plot करेंगे तो यहाँ पे root है minus 1 यहाँ पे root है 0 और यहाँ पे root है plus 1 extreme right में positive होता है फिर negative होता है alternatively sign change करेगा फिर positive होगा और फिर negative होगा इसका पूरा का पूरा जो system है वो मैं detail में नहीं जाना चाहता यह sign scheme कैसे बदलता है अगर आपको इसके बारे में doubt है तो आप मुझे comment के माध्यम से बताएं मैं एक separate video इसके उपर detail में बना दूँगा ठीक है तो यहाँ पे 0, minus 1 और 1 आ रहा है तो यह positive कब है और हमारा यहाँ पे limit क्या है हमारा यहाँ पे limit है minus 1 से लेके 2 तक तो यह बात बिल्कुल clear है कि अगर हम इसको minus 1 से लेके 0 तक integrate करेंगे तो यह तो positive sign के साथ बाहर आएगा 0 से 1 के बीच में integrate करेंगे तो negative sign के साथ बाहर आएगा और 1 से 2 के बीच में integrate करेंगे और वो property भी आपने देखा था property क्या था कि अगर किसी चीच को A से B तक integrate करना हो तो हम उसको कौन सी property थी यह वाली ठीक है कि A से B तक integrate करना हो तो यहाँ पर क्या हम बोल रहे हैं कि अगर हमें minus 1 से लेके 2 तक करना है minus 1 to 2 तो हम उसको break करके करेंगे हम करेंगे minus 1 to 0 फिर हम करेंगे 0 to 1 और फिर हम करेंगे 1 to 2 और ऐसा क्यों कर रहे हैं ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि यह जो mod है mod को अगर हम हटाएंगे तो यह xq minus x हाएगा या तो minus xq minus x हाएगा ऐसा नहीं कि minus 1 से 2 के बीच में यह सेम ही रहेगा तो इसको इसका कहने का मतलब यह है कि मैं इसको लिख देता हूं कि minus 1 to 0 आप लो और minus 1 1 to 0 में यह positive है तो यह xq minus x dx होगा ठीक है फिर 0 to 1 आपको लिना है तो plus 0 to 1 0 to 1 में यह negative है तो जब mod आप हटाओगे तो यह extra minus sign के साथ बार आएगा यानि कि minus xq minus x dx होगा और plus आपको फिर से 1 से 2 तक यह positive है यानि कि xq minus x dx होगा ठीक है तो अब हम क्या करते है कि अब हम जो है इसको integrate करते है तो xq का integration होता है x4 by 4 और x का integration होता है x square by 2 limit of integration हमें minus 1 से 0 रखना है यहाँ पे हम क्या करते है कि यहाँ पे minus को अगर multiply करते है तो यह plus x हो जाएगा तो plus x का integration क्या होगा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ x square by 2 होगा और minus x cube का integration होगा minus x to the power 4 by 4 यहाँ पे जो limit of integration है वो है 0 to 1 और फिर से वही चीज x cube का integration होगा x 4 by 4 minus x का integration होगा x square by 2 limit of integration हम put करेंगे 1 से 2 तक अब हमें सारे limits की value को substitute करना है तो अगर हम 0 इसमें substitute करेंगे तो क्या होगा यह भी 0 यह भी 0 तो यह तो 0 minus 0 हो गया कोई दिक्कत नहीं है फिर हम minus अगर इसमें minus 1 put करेंगे तो यह minus 1 by 4 और minus 1 by 2 ठीक है यह हो गया फिर दुसरे पे आजाईए दुसरे में क्या है कि अगर आप 1 put करोगे तो यह आएगा 1 by 2 minus 1 by 4 और minus अगर आप 0 put करोगे तो यह आएगा 0 minus 0 और जो third वाला है उसमें आपको थोड़ा द्यान देना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे अगर आप 2 put करोगे तो 2 to the power 4 by 4 2 to the power 4 by 4 minus अगर आप 2 put करोगे तो यह आएगा 2 square by 2 और minus में क्या आएगा minus में 1 put करने पे 1 by 4 minus 1 by 2 ठीक है तो अगर आप इसको simplify करोगे तो जो आपको answer आएगा वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जगह नहीं है तो यहाँ पे लिख देता हूँ यहाँ देखो यह minus है तो यह 1 by 2 minus 1 by 4 यानि कि पहले से आएगा 1 by 4 दूसरे से भी क्या आएगा दूसरे से भी आपको आएगा 1 by 4 यहां कि 1 by 2 minus 1 by 4 है तो 1 by 4 और यहां से क्या आएगा यहां से आएगा आपका 2 to the power 4 यानि कि 16 by 4 4 by 2 तो 4 by 2 तो आपका आजाएगा 2 नहीं 16 by 4 4 और 4 minus 2 यानि कि आजाएगा 2 और यहां से आजाएगा यह 1 by 2 minus 1 by 4 तो यहां से आजाएगा 3 by 4 यानि कि 4, 2, 8, 3, 11, 4 तो 11 by 4 इसका आपका आंसर हो जाएगा calculation हमने कैसे किया उसको आप एक बार खुद से देखने की कोशिस करें concept क्या था कि जब भी mod आता है तो हमें उसका sign कैसे decide करना है वो इस बात पर निर्भर करेगा कि mod के अंदर जो quantity है वो किस particular interval में positive है और किस में negative है यह जो problem है यह काफी अच्छा और important problem है अच्छा और important problem है इसको इसलिए बोल रहा हूँ कि यह without property आप इसको solve नहीं कर पाओगे क्योंकि यहाँ पर आपको property इस्तेमाल करना ही पड़ेगा कौन सी property मैं इस्तेमाल करूंगा मैं उस property को लिख देता हूँ एक हमने property देखा है कि अगर हम 0 to a f of x dx निकालते हैं ठीक है तो यह होता है बड़ाबर 0 to a और x की जगा पे हम a-x लिख सकते हैं ठीक है तो इसी property का यूज कर रहा है यह है 0 to pi और x की जगा पे हम a-x यानि कि क्या लिखेंगे a की value क्या है यहाँ पे pi है तो pi-x लिखेंगे और sin x की value की x की जगा पे क्या लिखेंगे pi-x लिखेंगे divided by one plus cos square pi-x dx अब इसको अगर आप simplify करोगे तो यह क्या जाएगा 0 to pi यह तो pi-x as such हो गया पर sin pi-x sin x के बड़ाबर होता है और one plus cos pi-x minus cos x के बड़ाबर होता है पर square करने पर फिर से वो positive हो जाएगा तो यह cos square x dx हो गया ठीक है तो basically concept यहाँ क्या है कि यह जो evaluate मैं करना चारा हूँ अगर यह integral i है और यह भी integral i है कौन सा यह हमारा i integral है तो इसको भी यह भी i है मैं लिख देता हूँ ताकि confusion नहीं 0 to pi pi-x sin x क्योंकि integral की property उच किया है तो integral तो change हुआ नहीं तो यह जो हमारा original integral था अगर मैं इसको 1 मालनू i को और इस वाले i को 2 मालनू तो दोनों i को अगर हम add करें तो हमें क्या मिलेगा हमें 2 times i मिलेगा ठीक है और integral को कैसे add करेंगे चुकि limit of integration same है तो अगर हम इसको add करेंगे तो दोनों के अंदर denominator तो same है यानि कि 1 plus cos square x तो same है उपर में है यहाँ पे x sin x और यहाँ पे है pi minus x sin x तो x sin x और x sin x कट जाएगा उपर में केवल बचेगा pi sin x dx ठीक है और इसको pi को बाहर लिया जा सकता है और इहाँ पे हमारे पास हो गया 0 to pi sin x divided by 1 plus cos square x dx अब इसको evaluate करना आसान है इसको हम कैसे evaluate कर सकते हैं इसको हम substitution की मदद से तो हमारा i क्या हो गया हमारा i हो गया basically pi by 2 और 0 to pi sin x by 1 plus cos square x dx अब हम क्या करते हैं हम माल लेते हैं कि let u is equal to cos x तो du क्या हो जाएगा du हो जाएगा minus sin x dx ठीक है यहाँ पे मैं next page पे चलता हूँ ताकि कोई confusion ना हो तो next page पे मैं जा रहा हूँ और हमारा जो integral है वो क्या है हमारा जो integral है i is equal to pi by 2 0 to pi और क्या था यह sin x by 1 plus cos square x sin x by 1 plus cos square x dx तो मैं क्या मुल ला था कि u को आप cos x मान लीजिए तो u को अगर आप cos x मानेंगे तो du क्या हो जाएगा du हो जाएगा minus sin x dx ठीक है तो minus को आप इधर लिख लिजिए इधर इसको plus कर दीजिए तो sin x dx आपका यहाँ पे है तो उसकी बदले आप minus du लिखेंगे definite integration में मैंने बताया था कि जब आप variable change करते हो तो limit भी change करते हो तो अगर आप x को 0 लेगो तो उस time पे u की value क्या होगी u की value होगी sin 0 sin 0 0 के बड़ाबर होता है और अगर आप x को pi लोगे तो उस time पे u की value क्या होगी u की value होगी sin pi sorry मैं यहाँ पे गरबर कर रहा हूँ गरबर यह कर रहा हूँ कि मैंने substitute किया है cos ठीक है तो सही कर देते हैं x की value अगर आप 0 लोगे तो u की value होगी cos 0 और cos 0 जो है वो बड़ाबर होता है 1 के cos 0 कि इसके बड़ाबर होता है 1 के और यहाँ पे आपको लेना है u की value cos pi तो cos pi क्या होता है cos pi होता है वो बड़ाबर होता है minus 1 के ठीक है cos 0 1 के बड़ाबर होता है cos pi by 2 0 के बड़ाबर होता है तो यह जो integration होगा वो क्या हो जाएगा यह integration हो जाएगा pi by 2 जब आपका 0 था जब आपका यह x 0 था तो u था 1 और जब आपका x pi है तो u है minus 1 और यह हो गया 1 by x u की जगा पे आपने cos x लिखा है तो cos x की जगा पे u लिखना पड़ेगा 1 by u square और sin x dx जो है वो minus du है तो यहाँ पे आपने minus du लिख दिया एक line आप और भी लिख सकते हो कि minus है तो अगर आप इसको बाहर लाओ तो यह pi by 2 और इस limit को change कर दो इसको लिख दो minus 1 to 1 1 by 1 plus u square du प्रोपर्टी आप समझे एक प्रोपर्टी हमने discuss की थी कि a to b fx dx जो होगा वो minus b to a fx dx होगा तो यहाँ पे हमने limit को change कर दिया 1 to minus 1 था तो minus 1 to 1 ले आए तो एक extra minus आएगा जो इस minus को plus बना देगा अब यह क्या हो गया यह हो गया pi by 2 और 1 plus u square का integration होता है tan inverse u limit of integration है minus 1 to 1 तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा pi by 2 और यहाँ से आएगा tan inverse 1 और यहाँ से आएगा minus tan inverse minus 1 ठीक है तो आपको क्या मिलेगा यह मिलेगा pi by 2 tan inverse 1 हो जाएगा pi by 4 और tan inverse जो minus 1 हो जाएगा उसको हम क्या लिख देंगे उसको हम लिख लेंगे minus pi by 4 ठीक है तो जो value आएगी आपको pi by 4 minus minus pi by 4 तो आपको यह plus pi by 4 हो जाएगा ठीक है तो जो आपका आंसर आया वो आया πाई बाई टू इन्टू पाई बाई टू यानि कि पाई स्क्वेर बाई फोर ठीक है तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पे कर सकते हो एक चीज और भी है कि अगर कुछ लोग इसको ऐसे भी सोच सकते हैं कि हमने एक और भी प्रोपर्टी देखी थी इस step के बाद ऑपकी convenience पे Depend करता ही कि अपकर आप फॉलो करते हो कि इस step के बाद कुछ लोग ऐसा सुच सकते हैं कि इससा हमें यहाँ पी इसको ऐसा लिख देते कि pi by 2 और minus 1 to 1 limit है तो इसको हम 2 times 0 to 1 कर देते हैं कौन सी property की मैं बात कर रहा हूँ property यह बोल रहा हूँ कि अगर minus a to a है तो इसको 2 times 0 to a किया जा सकता है 2 times sum कर देते हैं तब जब यह एक even function हूँ यह even function क्या है क्योंकि अगर u की जगा पे आप minus u रोख होगे तो यह हो जाएगा 1 plus minus u का square यानिकि यह भी आपका आएगा 1 plus u का square तो उसमें ऐसा किया जा सकता था 1 plus u square do ठीक है तो यह 2 और 2 cancel हो जाता यहां से आपको बचता पाई और फिर आप लिखते tan inverse u limit 0 to 1 तो फिर से आपका आता पाई और tan inverse 1 आचा आता आपका पाई by 4 minus tan inverse 0 0 तो यहां से भी आपका पाई square by 4 आता तो properties का इस्तेमाल करके जो problem हम solve करना है वो काफी आसानी से हम solve कर सकते हैं यह problem देखी यह काफी interesting problem है important भी है इसमें क्या है कि जो आपको function integrate करना है वो है sin to the power 5x और into cos to the power 4x limit of integration है minus 1 to 1 जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब भी limit of integration minus a to a हो तो आप check करो कि function का nature क्या है तो अगर आ minus x रिखोगे तो यह sin 5 minus x और cos to the power 4 minus x आपको एक trigonometry के अंदर result पता होगा कि sin minus x minus sin x के बढ़ाबर होता है और cos minus x जो होता है वो cos x के बढ़ाबर होता है तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा minus sin to the power 5x और यह हो जाएगा cos to the power 4x ठीक है क्योंकि यह minus है तो minus का power 5 करने पर तो minus होगा तो यह basically क्या आगया यह एक odd function आगया minus of fx और अगर odd function हो तो integration minus a to a के बीच में 0 हो जाता है हमें कुछ और करने की जो होतनी है एक line में हमारा answer आ गया ठीक है वीडियो में कितना time हो चुका है 36 मिनट हो चुके है तो मैं और भी कुछ interesting problem लेता हूँ मैं चाहता हूँ कि वीडियो जो है 50 से 60 मिनट के बीच में complete हो जाए तो अब यह जो integration है यह भी important type है 0 to pi by 2 और sin to the power 4x by sin to the power 4x plus cos to the power 4x dx एक हमने बहुत ही important property पढ़ी थी कौन सी property कि 0 to a f of x dx is equal to 0 to a f of a minus x dx तो इस चीज को ऐसे भी लिखा जा सकता था कि यह जो integral है वो क्या होगा वो होगा 0 to pi by 2 और x की जगा पे हमें लिखना है pi by 2 minus x तो sin pi by 2 minus x divided by sin to the power 4 x की जगा पे हम लिखेंगे pi by 2 minus x और cos to the power 4 x की जगा पे हम लिखेंगे pi by 2 minus x ठीक है dx तो यह जो basically आएगा वो क्या आएगा वो आएगा i is equal to 0 to pi by 2 sin to the power 4 जो हो जाएगा वो sin pi by 2 minus x होता है cos x तो cos to the power 4 x हो जाएगा और यह हो जाएगा cos to the power 4 x और यह हो जाएगा sin to the power 4 x तो फिर से आपको denominator में वही quantity बचेगी cos to the power 4 x sin to the power 4 x ठीक है इस वाले integral को और इस वाले integral को अगर आप add करोगे तो क्या आएगा 2i हो जाएगा क्योंकि यह i है और यह भी i है और right hand side में जब आप add करोगे तो 0 to pi by 2 तो है ही और denominator यहाँ पे same है numerator add होके cancel हो जाएगा क्योंकि numerator में आएगा sin to the power 4 x cos to the power 4 x तो यह cancel होके 1 dx आ गया इसका integration हो गया x limit of integration है 0 to pi by 2 यानि कि यह आगया pi by 2 minus 0 यानि कि pi by 2 यानि कि i कितना हो गया i हो गया pi by 4 तो यह आपका answer हो गया काफी interesting property है और काफी अच्छा भी है यह जो problem है यह काफी popular problem है और कई बार अलग-अलग exams में पूछा गया है ठीक है तो हमारा जो i है यहाँ पे इसको आप माल लेते हैं यह है आपका i तो सबसे पहली जो property आप यहाँ पे इस्तेमाल करते हो वो करते हो 0 to pi by 2 और log of sine की जगा पे मैं लिख देता हूँ sine pi by 2 minus x dx कौन सी property उसकी वही property जो हमने आपको यहाँ पे बताई थी की x को हम replace कर सकते हैं a minus x से तो यहाँ पे x को replace कर सकते हैं pi by 2 minus x से तो यह i क्या हो जाएगा यह i आपका हो जाएगा 0 to pi by 2 और log of sine pi by 2 minus x यानि की cos x dx ठीक है तो इसको और इसको अगर आप ले लो इसको माल लो आप 1 माल लो और इसको आप 2 माल लो ठीक है आई को अगर आप इधर भी लिख लो ता कि आपको सहुलियत हो देखने में राइट हैंड साइड में लिखने पर हो सकता है कि confusion आ जा तो यहाँ पर आई और आई को अगर आप add करोगे तो क्या आएगा यहाँ से आपको आएगा 2i ठीक है और यहाँ पर log of sin x और log of cos x को add करोगे तो क्या आएगा मैं लिख देता हूँ 0 to pi by 2 यहाँ पर आपको आएगा log of sin x into cos x आपको पता है property log of a plus log of b कौन से property उसकिया log of a plus log of b यह बड़ाबर होता है log of a into b पर एक चीज यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ कि मेरे को एक idea है कि अगर sin 2x का एक formula होता है वो होता है 2 sin x cos x ठीक है और यहाँ पर हमारा sin x cos x तो है पर 2 नहीं है तो मैं क्या करता हूँ कि इस वाले integral में इसको दोबढ़ा लिखता हूँ 0 2 pi by 2 और इसको लिखता हूँ log of sin x cos x ठीक है और यहाँ पर मैं plus log of 2 कर देता हूँ ठीक है और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ minus log of 2 dx इसे तो आप disagree नहीं करोगे अब क्या करना है कि पहले 2 को collect कर लो पहले 2 को अगर आप collect करोगे तो log of sin x into cos x और plus log of 2 यानि कि दोनों मिलके आपको देगा log of 2 sin x cos x और इन दोनों के बदले मैं direct लिख सकता हूँ log of sin 2 x ठीक है और minus इसको मैं separate कर देता हूँ 0 2 pi by 2 log of 2 dx ताकि यह तो constant है इसका तो integration हो जाएगा अब मैं क्या करता हूँ next page पे जाता हूँ हमारा यहाँ पे जो integral अभी तक आया है मैं इसको copy कर लेता हूँ 2i is equal to 0 2 pi by 2 ठीक है और log sin 2 x log sin 2 x dx माइनस और यहाँ पे है 0 2 pi by 2 log of 2 dx तो 0 2 pi by 2 log of 2 dx ठीक है अब इस वाले integral को मैं क्या करता हूँ इस वाले integral में मैं मालो एक substitution करता हूँ कि let u is equal to 2 x ठीक है तो du क्या हो जाएगा du हो जाएगा आपका 2 dx और एक चीज यहाँ पे important है कि आपको limit भी change करना पड़ता है आप अगर x को 0 लोगे तो u उस case में आपका 0 होगा और अगर आप x को pi by 2 लोगे तो u उस case में आपका pi होगा तो यह जो integral है वो हो जाएगा 0 to pi ठीक है और लोग of sin 2x की जगा पे आप लिखोगे sin u और dx की जगा पे आप लिखोगे 2 du और minus यह वाला integral तो आप calculate कर दो log of 2 constant हो गया integration of dx x हो गया limit हो गया 0 to pi by 2 जो interesting बात यह है कि इसको हम next step में लिख रहे हैं 2 times 0 to pi और log of sin u du ठीक है और यहाँ पे हमारा यह क्या जाएगा इसको अगर आप limit को put करोगे तो pi by 2 minus 0 यानि कि आपको मिलेगा minus pi by 2 log 2 अभी तक कोई confusion I hope कि आपको नहीं है अब यहाँ पे जो मैं step करने वाला हूँ वो सबसे important step है तो इसको आप ध्यान से समझीए एक हमने property देखी थी property क्या थी कि 0 to 2a f of x dx ठीक है तो यह होता है 2 times 0 to a f of 2a minus x dx यह property आपकी होती है यहाँ पे 0 to pi है ठीक है तो इसकी जगा पे हम क्या कर सकते हैं इसकी जगा पे मैं लिखता हूँ आप अगर disagree करना तो बताना इसकी जगा पे मैं लिखता हूँ 2 और इसको मैं लिखता हूँ 2 times 0 to pi by 2 log of sin u du अब आप बोलोगे कि आप ऐसा कैसे लिख सकते हैं ठीक है और जो दूसरा term है वो तो already लिखी दो फिर मैं इसके उपर वापस आता हूँ आपका सवाल यह हो सकता है कि यहां पे आप ऐसा कैसे लिख सकते हैं क्योंकि property क्या है यहां पे 2a कितना है यहां पे 2a है इसको आप बोल रहे हो 2a तो 2a है आपका pi तो a कितना आप बोल रहे हो pi by 2 ठीक है तो एक तो है कि यह 2 times क्यों कब कर सकते हैं जब आपका जो function है f of x यानि कि यहाँ का जो function है f of u अगर उसकी जगाँ पर f of 2a minus x लिखो तो देखो यह तो आपको पता ही है कि sin of pi minus u किसके बड़ाबर होता है sin of u के बड़ाबर होता है तो sin of pi minus x sin of u के बड़ाबर होता है तो यहाँ पर f of x जो है वो f of 2a minus x के बड़ाबर है इसलिए इस property का हम यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते है I hope कि आपको clear हुआ तो यह क्या हो गया तो यह जो आपका integral है वो change होके 0 to pi by 2 था मतलब यह two times हो जाता है तो यह आपका क्या बना तो यहाँ पर एक चीज मैं थोरा सा आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैंने यहाँ पर substitution किया था तो substitution में हमें करना था dx की जगा पर substitution du के terms में तो यहाँ पर du था 2 dx के बड़ाबर तो हमें dx को 2 du नहीं लिखना था हमें du by 2 लिखना था यह गरबर हो रहा था आप gu by 2 यहाँ पर लिखते तो आपका बाहर में 2 नहीं आता पर आपका 1 by 2 आता ठीक है तो यहाँ पर आपका 1 by 2 था और यहाँ पर आपका 1 by 2 था अब देखिए तो यह 2 और 2 तो यहाँ पर cancels हो गया अब यह क्या बचा 0.05.05 अब उप साइन हो और log of आपका जो original problem था वो x के term में था तो आप इसको लिख सकते हो log of sin x dx कौन सी property का यूज़ करके जो सबसे पहली property हमने discuss की थी कि अगर x हो और उसकी जगह पे कोई और variable लिख लिया जा तो कोई challenge नहीं आएगा तो यहाँ भी वही चीज हो रही है यहाँ भी अगर आप देखो तो हम u की जगह पर वो variable लिख रहे हैं और यह हो गया आपका minus pi by 2 log 2 ठीक है और यह सब कुछ किस के बराबर है यह सब कुछ 2i के बराबर है और यह क्या आ रहा है यह भी आपका i आ रहा है ठीक है यह आपका i आ गया तो finally जो आपका answer हो गया next way में जाने की जुरूबत नहीं यहीं पर manage हो जागा तो 2i minus i करोगे तो यह i आ गया और जो answer आ गया हो गया minus pi by 2 log 2 ठीक है तो यह एक अच्छा problem था मैं आपको quickly इसको दोबाड़ा एक बार repeat कर देता हूँ कि देखो यहाँ पर सबसे पहले तो जो property हमने use किया कि x की जगा पर a minus x है याई कि pi by 2 minus x इस्तेमाल किया तो यह log of cos x हो गया फिर यह आई था और यह आई था दोनों को add किया तो 2i आ गया 0 to pi by 2 यह हो गया log of sin x cos x dx ठीक है अब इसको sin 2x बन जा इसके लिए हमने log 2 add कर दिया और log 2 minus कर दिया इन दोनों टर्म को collect करने पर log sin 2x आ जाएगा 0 to pi by 2 log 2 फिर हमने क्या कि हमने substitution कि 2x के बदले u लिखा तो du 2dx के बड़ाबर आ जाएगा और limit को change कर दिया x 0 तो u 0 x pi by 2 तो u pi तो limit 0 to pi log of sin u x 2x की जगा पर u dx की जगा पर जो हमने गलती किया था वो correct कर दिया था du by 2 अब यह 1 by 2 बाहर आ गया log of sin u du 0 to pi है तो 0 to pi तो यह वाली property उचकिया कि 0 to 2a f of x dx होता है 2 times 0 to a f of 2a minus x dx तो यहाँ पर basically आपका f of u क्या था है आपका f of u था log of sin u और f of 2a minus x यानिकि 2a pi है तो log of sorry f of f of pi minus u तो pi minus u क्या होगा log of sin pi minus u तो log of sin pi minus u क्या होगा log of sin pi minus u जो होगा वो बड़ा बड़ा होगा log of sin u क्या है तो यह वाली property उचकिया 0 to pi by 2 और last में फिर से first property का यूज किया कि u को x में बदल दिया तो 2i जो है वो i minus this हो गया यानिकि i को फिर से left में ले आएंगे तो यह हमारा integral हो जाएगा तो इस तरह से definite integration के almost कई important results को हमने यूज किये अगर आप देखें तो हमने almost सारे results इस problem के अंदर mode वाला किया था उसमें ये भी यूज हो गया है ये property तो हमने कई बार यूज किया साथ ही साथ ही ये भी property यूज किया और even function का भी यूज किया तो definite integration के जो important properties थे उसका यूज किया अब integration का जो playlist है I think complete हो चुका है मैं आरने वाले जो integration के videos डालूँगा उसको एक separate playlist में डालूँगा जहाँ पे क्यों challenging integration problem करूँगा और अलग-अलग type के अगर आप plus two student हो body exam के लिए prepare कर रहे हो या engineering student हो अगर आपको integration representation में challenge आता है तो ये playlist आपके लिए sufficient होगा integration को mastery करने के लिए practice बहुत जरूरी होता है अगर आप practice नहीं करोगे तो कुछ भी नहीं होगा formula याद रखना और practice दोनों बहुत जरूरी है इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में मिलेंगे ने topic के साथ अगर आपने वीडियो को अंध तक देखा है तो like कर दे चैनल को subscribe कर ले thank you great watching